हेलो गाइस, पिछली वीडियो में हमने Cyber Cafe तैयार किया था, एक Internet Setup कैसे होता है उसके बारे में बताया था पूरे नेटवर्क को। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको टोटल प्रैक्टिकल करके बताऊंगा किस तरीके से एक्सचेंज से लेके Internet सर्विस प्रोवाइडर से लेके हमारे कंप्यूटर तक कैसे Internet connection आता है, कैसे उसकी कॉन्फ़िगरेशन करेंगे और कैसे उसकी Troubleshooting करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव और आप देखें मेरा YouTube channel the Unstoppable Power. तो let's start the video. तो अब चलते हैं इस सारे सिस्टम को समझते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे Internet सर्विस प्रोवाइडर का एक्सचेंज है, या वो हमें सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जो इस टावर को manage करते हैं, जो एरिया वाइज जो है सारे इस नेटवर्क सिस्टम को manage करते हैं। यहाँ पे सेल टावर लगा रखा है, इसके एरिया वाइज इसको नेटवर्क को, सिग्नल को, सर्विसेज को डिवाइड किया जाता है। तो यहाँ पे मान लीजिए इनका जो एरिया ए है वो वहाँ पे हमारा नेटवर्क सिस्टम लगा हुआ है। तो एरिया ए की मदद से ये हमें सारी सर्विस देंगे, Internet सर्विस देते हैं, टेलीफोन सर्विस देते हैं। तो इस टावर के साथ एक लाइन आती है जो हम सीधी डीपी के साथ पहुंचते हैं, डिमार्केशन पॉइंट के पास पहुंचते हैं। डिमार्केशन पॉइंट जो है ये डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए यूज़ किया जाता है टेलीफोन लाइन कनेक्शन को। तो इस डीपी से हमें एक कनेक्शन आता है जो सीधा केबल मोडम के पास पहुंचता है। जो यहाँ पे मोडम लगा होता है इसका काम है हमारा जो एनालॉग सिग्नल है उसको डिजिटल में कन्वर्ट करना है और आगे राउटर के पास पहुंचाना है। तो इस राउटर को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर रखा है। तो इस राउटर के साथ ये सारे के मैंने आपको बताया था कनेक्ट किए हुए हैं। तो ये देखो डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस है जो यहाँ पे मैंने लगाई हुई है स्ट्रेट थ्रू केबल, और जो हमारे सिमिलर डिवाइसेस जैसे ये दो स्विच है ये एक जैसे ही हैं, तो इसके लिए मैंने क्रॉस केबल का यूज़ किया गया है। तो और जो स्विच से मैंने जो कंप्यूटर कनेक्ट किया हुआ ये स्ट्रेट थ्रू केबल लगी होती है। तो यहाँ पे स्ट्रेट थ्रू केबल लगी है स्विच और कंप्यूटरों के बीच में, प्रिंटर के बीच में, और जो सिमिलर डिवाइस है जैसे दो स्विच है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैंने क्रॉस केबल लगाई हुई है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो ये राउटर है इसको मैं Configure करूँगा। Configure करने के लिए जो मेरे पीछे से इसको हमारे आ, सर्विस प्रोवाइडर ने हमें आईपी एड्रेस दिया होता है और साथ में यूज़र आईडी पासवर्ड दिया होता है, उसको Configure करना है। जैसे मैंने इसको किया ओपन, ओपन, तो यहाँ पे Setup पे जाके Internet टाइप कनेक्शन मेरा कौन सा है, यहाँ पे मैंने ऑटोमेटिकली डी एस सी पी जो मुझे एक्सचेंज से यहाँ पे डायरेक्ट ही कनेक्शन मिल गया है मॉडम के बाद वो, और यहाँ पे मुझे जो आईपी एड्रेस दे रखा है वो one nine two one six eight dot zero dot one, आपको और भी दे सकते हैं। हो सकता है आपको ten dot zero dot zero dot one दे, हो सकता है one nine two one six eight या आपको वन डॉट वन दे दे या आपको वन सेवन टू की सीरीज़ से दे, तो अलग-अलग सेटिंग्स हो सकती है। तो ये मेरे क्लास सी आईपी एड्रेस है, साथ में इसका सबनेट मास्क जो बाय डिफ़ॉल्ट two five five two five five dot five dot zero है। तो यहाँ पे D S C P server मैं यहाँ पे इनेबल कर देता हूँ। ये मैंने इसलिए इनेबल कर रखा है कि आगे मैं इस राउटर के साथ जितने भी कंप्यूटरों को कनेक्ट करूँगा तो उनमें ऑटोमेटिकली आईपी एड्रेस असाइन हो जाए। और मैं यहाँ पे रिज़र्व भी कर सकता हूँ, D S C P server को आईपी एड्रेस को यहाँ पे रिज़र्व कर सकता हूँ। जितने मेरे यहाँ पे कंप्यूटर कनेक्टेड है तो उनके लिए मैं आईपी एड्रेस रिज़र्व भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप रेंज दे सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे मैंने सौ से लेके पचास तक व, व, यानी कि one nine two one six eight dot zero dot hundred से लेके वन फोर नाइन की मैंने रेंज दे रखी है, मतलब पचास कंप्यूटर को यहाँ पे मैंने कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे स्टैटिक आईपी अगर आप जहाँ से देना चाहते हो दे सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग जो मेरे पीछे से आई है वही मैंने यहाँ पे असाइन करी है और यहाँ पे सेव कर दिया है। तो राउटर की यहाँ पे मैंने सेटिंग कर दी है। तो ये राउटर जो मेरा यहाँ पे Configure हो गया है। अब मुझे क्या करना है, इस राउटर के बाद मुझे अपने कंप्यूटरों में सेटिंग करनी है। तो सेटिंग करने के लिए जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पे मैं अपने कंप्यूटर में हूँ ये, तो यहाँ पे मुझे Internet में जाना है, Internet पे राइट क्लिक, प्रॉपर्टी में जाना है, नेटवर्क की प्रॉपर्टी में यहाँ पे अडेप्टर सेटिंग में जाना है। तो ये जो मेरा मान लीजिए Internet connection है इसकी प्रॉपर्टी में जाना है, इथरनेट की प्रॉपर्टी में, इथरनेट की प्रॉपर्टी में यहाँ पे आईपी वर्जन फोर इसकी प्रॉपर्टी में जाना है। तो यहाँ पे मैंने obtained an IP address automatically assign करना है और यहाँ पे भी असाइन करना है। ऐसा करने से आपके राउटर से डायरेक्ट यहाँ पे आईपी एड्रेस ऑटोमेटिकली असाइन हो जाएगा। ऐसे आपने सभी कंप्यूटर में कर देनी है। तो दोस्तों ये देखो मेरे जो राउटर है इस पर ये जो मेरा मेन आईपी एड्रेस है इस राउटर का जो मुझे Internet सर्विस प्रोवाइडर से मिला है वो यहाँ पे है, उसका सबनेट मास्क आ गया है। और ये जो स्टैटिक डीएनएस सर्वर का आईपी एड्रेस है one nine two one six eight zero dot ten ये तो इसको यहाँ से मैंने सेव कर दिया है। दोस्तों राउटर कॉन्फ़िगरेशन के बाद अब मुझे अपने कंप्यूटर की कॉन्फ़िगरेशन करनी है, कंप्यूटर में आईपी एड्रेस की सेटिंग करनी है। तो उसके लिए मुझे अपने कंप्यूटरों पे जाना है, उसकी नेटवर्क प्रॉपर्टी में और आईपी कॉन्फ़िगरेशन में जाना है। तो यहाँ पे जो मेरा स्टैटिक आईपी होती है इसकी जगह पे मैंने डीएचसीपी कर देना है, यानी कि ऑटो असाइन आईपी एड्रेस करना है। तो यहाँ पे Internet का ऑटोमेटिकली आईपी एड्रेस असाइन हो जाएगा। जैसे देखो जो मेरा कंप्यूटर में डला है जीरो डॉट हंड्रेड और ये सबनेट मास्क, जो मेन राउटर का आईपी एड्रेस है जो Internet सर्विस प्रोवाइडर से मिला है वो यहाँ पे डल गया है। उसके साथ जो डीएचसीपी सॉरी डीएनएस सर्वर का एड्रेस है वो यहाँ पे असाइन हो गया। उसके बाद मैंने इसको क्लोज़ कर देना है। और अगर आप चाहते हो कि अपने कंप्यूटर में कैसे सेटिंग करनी है तो सिंपल आपको अपने Internet connection पे, सॉरी इंटरनेट की प्रॉपर्टी में जाना है, जो आपका internet connection है उसकी प्रॉपर्टी में आईपी वर्जन फोर में प्रॉपर्टी में, और यहाँ पे देखो या इस तरीके से अगर आपका मैनुअल है तो आप उसको ऑटो ऑब्टेन आईपी एड्रेस कर सकते हैं, automatically obtain and IP address automatically वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते उसको क्लोज़ कर सकते हैं। ऐसे ही मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर में भी कर रहा हूँ और इस कंप्यूटर में भी जाऊँगा, आईपी सेटिंग्स में जाऊँगा, यहाँ पे डीएचसीपी करूँगा और यहाँ पे ऑटोमेटिकली आईपी एड्रेस आता जाएगा। ऐसे मुझे इस सिस्टम में भी ऐसे ही करना है। तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्टैटिक, अब एक बार डिसेबल इनेबल किया तो यहाँ पे भी आ गया। और ऐसे मुझे सभी पे ऐसे ही करते जाना है। ये मैंने डीएचसीपी पे किया और यहाँ पे भी आईपी एड्रेस आ गया है, इस पे भी। अब इसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो कंप्यूटर है ये सभी आपस में कनेक्ट हो चुके हैं। अगर आपको देखना है कि कैसे कनेक्ट हुए हैं तो आपको सिंपल करना क्या होता है दोस्तों, आपको सिंपल रन पे जाना होता है, आपको सीएमडी टाइप करना है। सीएमडी में आपको कमांड टाइप करनी है, यहाँ पे IP config, IP config type करके आपको एंटर कर देना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा आईपी वर्जन फोर का आईपी एड्रेस ये आपको शो कर रहा है, हो रहा है। साथ में सबनेट मार्क्स जो डिफ़ॉल्ट गेट पे जो मेरे राउटर का एड्रेस है वो यहाँ पे शो कर रहा है। अगर आपको सारी कॉन्फ़िगरेशन चाहिए तो आपको IP config space forward slash R type करना है, आपको सारे के सारे एड्रेस शो हो जाएंगे। सारा एड्रेस मतलब आपको डीएनएस का एड्रेस भी यहाँ पे शो हो जाएगा, जैसे one nine two one six eight ये मेरा आईपी वर्जन फोर, ये मेरे डीएनएस का एड्रेस है और ये मेरा सबनेट मार्क्स है उसका, ये मेरे मेन राउटर का एड्रेस जो मुझे इंटरनेट से मिला है और ये मेरे सिस्टम का डीएनएस का एड्रेस है, सॉरी ये डीएनएस का है, ये मेरे अपने सिस्टम का एड्रेस है। आईपी वर्जन फोर मेरे सिस्टम का है, सबनेट मार्क्स आ गया और ये मेरे राउटर का गेटवे का एड्रेस है और साथ में ही ये मेरे डीएनएस का एड्रेस है। तो इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर का आईपी एड्रेस चेक कर सकते हैं। अगर आपको चेक करना है कि आपका कंप्यूटर कनेक्टेड है, काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो आपको यहाँ पे ping space IP address type करना है। आईपी एड्रेस जैसे मेरे सिस्टम का है one nine two dot one six eight dot zero dot one twenty, आपको इस तरीके से रिप्लाई आएगा। अगर आपको ये रिप्लाई आता है तो इसका मतलब आपका सिस्टम जो है कनेक्टेड है, Networking में काम कर रहा है। यहाँ पे भी मैं आपको बता देता हूँ, ये मेरे सारे सिस्टम एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो चुके हैं। तो मुझे यहाँ पे भी आ, ये देखिए मुझे कमांड प्रॉम्प्ट पे जाना है। तो यहाँ पे मैं अपने कंप्यूटर का अगर आईपी चेक करना है तो यहाँ पे आईपी कन्फिग टाइप करना है और यहाँ पे मेरे सिस्टम का आईपी एड्रेस आ जाएगा। तो इसका आईपी एड्रेस है हंड्रेड। और अगर मुझे बाकी के कंप्यूटर को चेक करना है वो कि वो आपस में कनेक्टेड है या नहीं, तो मुझे सिंपल टाइप करना है ping space one nine two dot one six eight dot zero dot वन ज़ीरो वन। तो ये मेरा रिप्लाई आ रहा है वन ज़ीरो वन के साथ भी और वन ज़ीरो टू के साथ भी मेरा रिप्लाई आ रहा है, टू भी इसके साथ कनेक्टेड है और जो तीन नंबर पीसी है वो भी इसके साथ कनेक्टेड है, वो भी रिप्लाई करा है। Reply from one nine two one six eight dot zero dot one zero three white thirty two white time. ये सारा का सारा ये देखो, ये अगर ऐसी रिप्लाई आती है तो इसका मतलब आपका सिस्टम कनेक्टेड है। इसी तरीके से चार नंबर पीसी भी आपस में कनेक्टेड है। तो आप ऐसे सारे सिस्टम कनेक्टेड देख सकते हैं कि कनेक्टेड है या नहीं। तो यहाँ पे मैं इनको क्लोज़ कर देता हूँ। तो ये सारे कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड हो चुके हैं, इन सभी में इंटरनेट चल रहा है। अब बात आती है कि वाईफाई सेटिंग कैसे करेंगे। तो वाईफाई सेटिंग करने के साथ यहाँ पे वायरलेस डिवाइसेज है, इसको कैसे सेट करेंगे। उसके लिए आपको जो भी कंप्यूटर मेरा राउटर के साथ कनेक्टेड है, क्योंकि ये सारे राउटर के साथ कनेक्टेड है, उस पर जाएंगे। जैसे मेरा ये सिस्टम है, इस पे जाऊंगा मैं और इसका इंटरनेट ब्राउज़र ओपन करूंगा। इंटरनेट ब्राउज़र मतलब आपको अपने पीसी का ब्राउज़र ओपन करना है। ब्राउज़र ओपन करना है, यहाँ पे आपको क्या टाइप करना है, उसका आईपी एड्रेस, जैसे one nine two dot one six eight dot zero dot one, जो आपको यहाँ पे यूआरएल पे उसका एड्रेस टाइप करना है। जैसे यहाँ पे one nine two dot one six eight dot zero dot one जैसे टाइप करेंगे, यहाँ आपको राउटर का यूज़र आईडी और पासवर्ड देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरा एडमिन और यहाँ पे मेरा पासवर्ड आ गया। आपके कंप्यूटर में अलग-अलग यूज़र आईडी पासवर्ड हो सकते हैं, हो सकता है एडमिन और password one two three four five हो सकता है, या आपका one nine two one six eight dot one dot one user ID हो और पासवर्ड आपका वन टू थ्री फोर फाइव या एडमिन हो। आपके राउटर के नीचे भी लिखा होता है और आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर भी आपको देता है। तो आपको ओके करना है। ओपन करते ही आपको अपने राउटर की जो है सेटिंग्स में पहुंच जाएंगे। यहाँ पे देखो बाई वायरलेस की सेटिंग में जाना, आपको वायरलेस पे जाएंगे। वायरलेस पे जाते ही आपको यहाँ पे जो ये आपके सेटिंग्स करने के लिए आपको सिंपल रेंज सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे इसको मैंने ऑटो ही रखना है। तो यहाँ पे चैनल सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके इंटरनेट की स्पीड या मॉडेम की स्पीड कम आती है ना, तो आपने एक बार ये जो चैनल है इसको चेंज करके देख लेना है। कई बार होता है कि वाईफाई की स्पीड कम आती है, तो ये आपको चैनल सेट करके चेंज करके देख लेना है, चैनल वन टू थ्री फोर। कई बार होता है कि सारे नियर अबाउट पे जितने भी कंप्यूटर होते हैं, जितने भी मतलब यूज़र होते हैं, वो चैनल वन पे चलाते हैं, तो आप इसको आगे पीछे करके चला सकते हैं। हो सकता है आपके सिस्टम की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। इंटरनेट कनेक्शन जो है स्लो आता है तो चेक कर लेना एक बार। तो ये सिंपल है, मुझे इसको यहाँ पे इनेबल कर देना है। तो एस एस I D मुझे यहाँ पे इनेबल कर देनी है। अगर आपका फाइव गीगाहर्ट्ज़ का बैंडविड्थ सपोर्ट करता है तो उसको भी इनेबल करना है और यहाँ पे इन सभी को इनेबल कर देना है। और उसके बाद मुझे यहाँ पे वायरलेस सिक्योरिटी में जाना है। वायरलेस सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पे कौन सी आपने बैंडविड्थ पे अपना राउटर सेट करना है, तो जैसे 2.4 पे, तो यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे इंस्क्रिप्शन पासवर्ड इंस्क्रिप्शन की फैसिलिटी होती है। तो सबसे पर्सनल तो मैं मानता हूँ डब्ल्यू पी ए टू, तो ये सबसे आजकल स्क्वेयर है, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंक्रिप्शन टाइप है तो ए ई एस ही करूँगा और यहाँ पे मुझे पासवर्ड टाइप करना है। पासवर्ड आप अल्फ़ा मतलब कंबाइन दें, तो यहाँ पे तो मैंने normally one two three four five six nine ऐसे टाइप कर दिया अल्फ़ाबेटिकली, लेकिन आपको जो है कुछ अच्छा की टाइप करना है जिसमें अल्फ़ाबेटिकली हो, न्यूमेरिकल भी हो, स्पेशल करैक्टर भी हो, कुछ इस तरीके से टाइप करना है। अगर आपने फाइव गीगाहर्ट्ज़ में राउटर सेट करना है तो उसका पासवर्ड आप टाइप कर सकते हैं और फाइव सेकंड मोड पे करना है तो ये भी आप कर सकते हैं। तो मुझे फ़िलहाल टू पॉइंट फोर पे ही सेट करना है। तो इतना करने के बाद मुझे इस राउटर को करना है सेव। जैसे इसकी सेटिंग को मैं सेव कर देता हूँ और इसको कर देता हूँ क्लोज़। तो यहाँ पे देखो मेरे ये दो लैपटॉप है, ये कनेक्टेड हो गए हैं। यहाँ पे भी कनेक्टेड नहीं हुआ है, मतलब यहाँ पे सिग्नल आना शुरू हो गया है। जैसे सिग्नल आ गया मुझे इस पे भी सेटिंग करनी है। सेटिंग करने के लिए यहाँ पे मुझे आईपी सेटिंग्स में जाना है, सॉरी वायरलेस की सेटिंग, ये मेरा वायरलेस इंटरफेस ही है, वायरलेस पे चले गए। तो जैसे Configure में आप वायरलेस पे जा सकते हैं। वायरलेस पे जैसे ही जाता हूँ वाईफाई में, तो यहाँ पे पासवर्ड मेरा ये कौन सा है आपको देख लेना है, डब्ल्यू पी ए टू में जाके ये मेरा पासवर्ड इसको टाइप किया और क्लोज़ कर दिया। ये इसकी सेटिंग हो गई। उसी तरीके से इसमें भी वायरलेस में जाता हूँ। वायरलेस में जाने के बाद ये सिलेक्ट किया और इसका पासवर्ड टाइप कर दिया, यूज़र ओके कर दिया। तो इस पर भी मेरा जो है Internet connection आ गया है। अब देखो इसकी आईपी क्या है वो भी देख लेते हैं। डेस्कटॉप आईपी तो इस पर 112 आ गया है। एक बार डिसेबल और इनेबल करके देखता हूँ और यहाँ पे 112 आ गया है। और इस पर भी देखते हैं इस पर क्या है। मुझे आईपी सेटिंग्स में जाना है, एक बार इनेबल डिसेबल करके देख लेंगे। तो यहाँ पे देखो 111 आ गया है। तो ये सारे आपस में कनेक्टेड हो गए हैं। अब बात आती है कि आप इसमें सारी शेयरिंग कैसे करें। ये कुछ शेयर, अगर मान लीजिए ये मेरा मेन सर्वर है, मेरा मेन कंप्यूटर है, तो इस पर आपने सब शेयर कैसे करना है। दोस्तों सिंपल है, शेयरिंग कैसे करते हैं। जैसे मान लो मेरा कोई भी ये ये ड्राइव है, ई ड्राइव है, मैंने इसको शेयर करना है, इसमें बहुत सारा डाटा पड़ा है, मुझे इसको शेयर करना है। तो शेयर करने के लिए सिंपल इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद इसकी प्रॉपर्टी में चले जाओ। सिंपल प्रॉपर्टी में जाने के बाद यहाँ पे शेयरिंग का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे एडवांस शेयरिंग चले जाए। एडवांस शेयरिंग पे जैसे शेयर this folder share कर दिया और इस शेयर का नाम आप टाइप कर सकते हैं कुछ भी। यहाँ पे मेरे ड्राइव का जो है मेरे को वही कितने यूज़र उसको एट ए टाइम एक्सेस कर सकते हैं, तो मैं चाहता हूँ इसको पाँच। और यहाँ पे कोई कमेंट करना चाहते हो तो आप उस पर कमेंट लिख सकते हो, जैसे स्टोरेज करके मैंने इसका नाम दे दिया और परमिशन लगा सकते हो। परमिशन आप इसको कितने कंप्यूटर एक्सेस कर सके तो यहाँ पे एवरी वन है। अगर कोई पर्टिकुलर यूज़र है तो वो भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, अगर पर्टिकुलर कोई यूज़र है तो। तो यहाँ मैंने सभी कंप्यूटर को परमिशन दे दिया कि वो उसे एक्सेस कर सके। अब यहाँ पे परमिशन के आ, कुछ और भी रूल हैं, जैसे आपको फुल कंट्रोल देना चाहते हो या उसको चेंज भी करना चाहते हो, रीड ओनली करना चाहते हो। तो यहाँ पे अगर फुल कंट्रोल देता है तो वो उसको चेंज भी कर सकता है। अगर आप फुल कंट्रोल नहीं देना चाहते हो तो वो सिर्फ और सिर्फ इसको रीड करेगा, मतलब आपके इस ड्राइव को सिर्फ देख सकता है, पढ़ सकता है, उसको रीड नहीं कर सकता, मॉडिफाई नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे मैंने रीड की परमिशन दे दिया, अप्लाई कर दिया और ओके कर दिया, अप्लाई और ओके एंड क्लोज। अब मान लीजिए ये जो मेरा कंप्यूटर है, यहाँ से मैंने डाटा शेयर किया, उसका आईपी है मेरा, एक बार देख लेते हैं क्या आईपी था, आईपी कॉन्फ़िग, तो इसका आईपी था 120। तो अगर मान लो आपको 120 नंबर पीसी का डाटा को एक्सेस करना है तो उसके लिए आपको करना क्या है, रन पे जाके सिंपल डबल बैकवर्ड स्लैश और उसका आईपी एड्रेस टाइप करना है, जैसे one nine two dot one six eight dot zero dot एक सौ बीस, ये टाइप करेंगे और एंटर कर देंगे। एंटर करते दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पे देखो ई ड्राइव को शेयर किया था पहले, तो यहाँ पे ई ड्राइव यहाँ पे आ गया है। तो ई ड्राइव यहाँ पे शेयर है, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। ये जो ऐसा साइन बना है ये Networking का साइन है। यहाँ पे एफ ड्राइव भी मेरा यहाँ पे शेयर है। तो अब इस पर परमिशन दी है कि कोई इसको एक्सेस ना करे एफ ड्राइव को, तो इस तरीके से परमिशन होती है। अब मैंने इसको परमिशन दे दी कि ये रीड कर सके, तो ये देखो ईजिली हो गया, आप इसको रीड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप डाटा को जो है शेयर कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आपको सेलफोन अगर है आपका, उसको भी आप चाहते हैं कनेक्ट करना, तो स्मार्टफोन को भी आप स्मार्ट डिवाइस को भी कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मेरा कोई स्मार्टफोन है ये, तो ईज़िली इस पर वाईफाई की रेंज तो आ रही है, लेकिन ये कनेक्टेड नहीं है। तो कनेक्टेड करने के लिए सिंपल इसको जाना है आपको कॉन्फ़िगरेशन में, कॉन्फ़िगरेशन या यहाँ पे वाईफाई में वायरलेस में जाना है। वायरलेस में जाने के बाद सिंपल आपको यहाँ पे नेम और पासवर्ड, पासवर्ड डाल करना है two three four five six seven nine, ये टाइप कर दिया और क्लोज़ कर दिया। तो इस पर आईपी मेरा आ गया है, ये देखिए। तो जो इसका सेल्फ, मेरा सेल फ़ोन है ये तो एक टावर के साथ तो डायरेक्टली कनेक्टेड है ही सिम की मदद से, लेकिन ये वाईफाई के साथ भी यहाँ पे कनेक्टेड हो गया है। तो इस तरीके से कंप्यूटर को आप कनेक्टेड कर सकते हैं। एक बार फिर से रिवाइज़ कर लेता हूँ, ये आपकी एक्सचेंज है, एक्सचेंज के साथ टावर कनेक्टेड है जो टावर को कंट्रोल करते हैं। इस टावर का एरिया वाइज डिवाइड किया होता है सर्विस। यहाँ पे एरिया ए के साथ एक डीपी लगी हुई है, जो डीपी है ये डिमार्केशन पॉइंट है जो डिस्ट्रीब्यूट करती है कनेक्शन को, internet connection, telephone connection को। यहाँ से एक कनेक्शन मोडम के साथ कनेक्टेड है, मोडम हमारे राउटर के साथ कनेक्टेड है, मोडम को ने हमारे एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट कर दिया। और ये राउटर है ये सर्विस प्रोवाइड करवा रहा है आगे सभी कंप्यूटर को, आईपी सेटिंग्स प्रोवाइड करवा रहा है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करवा रहा है, वाईफाई कनेक्शन प्रोवाइड करवा रहा है। तो यहाँ से मेरा ये स्विच है, स्विच मेरा राउटर के साथ कनेक्टेड है और साथ में ये कंप्यूटर जितने भी है ये कनेक्टेड है स्ट्रेट थ्रू केबल के साथ। जो सिमिलर device है मेरे जैसे स्विच और स्विच ये आपस में क्रॉस केबल के साथ कनेक्टेड है। और इसके साथ ये मेरे वायरलेस डिवाइसेस लगे हैं जो वाईफाई के साथ इस कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड, वाईफाई के साथ इस राउटर के साथ इजीली कनेक्टेड है। और आप इस तरीके से जो है आईपी सेटिंग कर सकते हैं और उसको manage कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें। Thanks for watching.